आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। सबसे पहले मुख्य समाचार। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की पूर्व संध्या पर आज शाम सात बजे राष्ट्र को करेंगी संबोधित। हर घर तिरंगा अभियान से तिरंगे के रंग में रंगा पूरा प्रदेश, रैलियों सहित विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन। प्रदेश में 21 और 22 अगस्त को सभी स्कूल कॉलेजों में होगा राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस का आयोजन। और ग्वालियर में 28 अगस्त को होगी रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव, एक हजार प्रतिनिधि लेंगे भाग। अब समाचार विस्तार से। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस की पूर्व संध्या पर आज शाम सात बजे राष्ट्र को संबोधित करेंगी। ये संबोधन आकाशवाणी के पूरे नेटवर्क पर प्रसारित किया जाएगा और दूरदर्शन के सभी चैनलों पर हिंदी और उसके बाद अंग्रेजी में इसे प्रसारित किया जाएगा। आकाशवाणी अपने क्षेत्रीय नेटवर्क पर रात नौ बजकर तीस मिनट पर इसका क्षेत्रीय भाषा में संस्करण प्रसारित करेगा। राष्ट्रपति के संबोधन के प्रसारण के कारण आज शाम को प्रादेशिक समाचारों का प्रसारण सात बजकर दस मिनट के स्थान पर छह बजकर बत्तीस मिनट से किया जाएगा। स्वतंत्रता दिवस समारोह के उपलक्ष्य में पूरे देश भर में हर घर तिरंगा रैलियां आयोजित की जा रही हैं। देशभक्ति की भावना को बढ़ावा देने के लिए अभियान बृहस्पतिवार तक पूरे देश में चलाया जा रहा है। सरकार ने लोगों से घरों पर तिरंगा फहराने और तिरंगे के साथ सेल्फी लेकर हर घर तिरंगा वेबसाइट पर अपलोड करने का आग्रह किया है। भोपाल में आज संस्था कर्मश्री द्वारा तिरंगा यात्रा निकाली जाएगी। इसमें मुख्यमंत्री डॉ मोहन यादव भी शामिल होंगे। यात्रा के चलते कोलार के डीमार्ट चौराहे से लेकर बैरागढ़ के भैंसाखेड़ी तक ट्रैफिक परिवर्तित मार्ग पर रहेगा। मुख्यमंत्री ने एक अपील में कहा है कि
आजादी के बाद लंबा दौर निकल गया, लेकिन हमारे अपने इस आजादी के संघर्ष में जो इस पवित्र तिरंगे की भूमिका थी, कई सारे लोगों ने अपने प्राणों के बलिदान देते हुए, कई कई प्रकार की यातना सहते हुए, आजादी के इस स्वप्न को साकार करते हुए अपना सर्वस्व कुर्बान कर दिया। ऐसे पवित्र तिरंगा ये हर घर घर पर जो लहराए, इस भावनाओं के आधार पर तिरंगा अभियान को पूरे देश का जन जन का अभियान बन जाए।
मुरैना में विधानसभा अध्यक्ष नरेंद्र सिंह तोमर ने स्व सहायता समूह की दीदियों की तिरंगा रैली को रवाना किया। पन्ना में सांसद विष्णुदत्त शर्मा ने जगन्नाथ स्वामी टाउन हॉल में हर घर तिरंगा अभियान का शुभारंभ किया। इस मौके पर तिरंगा बाइक रैली भी निकाली गई। खंडवा शहर में हर घर तिरंगा अभियान के अवसर पर पुलिस कंट्रोल रूम से जिला कलेक्टर अनूप कुमार सिंह के साथ सभी पुलिस अधिकारी और कर्मचारी तिरंगा यात्रा में शामिल हुए।
तिरंगा यात्रा में पुलिस बैंड दल, सेंट पायस स्कूल का प्लाटून, महात्मा गांधी मेमोरियल स्कूल का बैंड दल, SAF home guard, NCC scout, red cross और शौर्य दल की टोली भी शामिल हुई। झाबुआ में पेटलावद और थांदला में तिरंगा वाहन रैली निकाली गई। आगर मालवा में स्व सहायता समूह की महिला सदस्यों द्वारा स्थापित तिरंगा झंडा विक्रय केन्द्र का शुभारंभ किया गया। डिंडौरी में हर घर तिरंगा अभियान के अंतर्गत नगर परिषद शहपुरा में उत्साहपूर्वक तिरंगा रैली निकाली गई। रायसेन के सांची स्तूप परिसर में हर घर तिरंगा अभियान के तहत एनसीसी कैडेट्स द्वारा तिरंगा यात्रा निकाली गई। छतरपुर पुलिस लाइन परिसर से तिरंगा यात्रा बाइक रैली का शुभारंभ हुआ। बैतूल में जिला जेल द्वारा तिरंगा वाहन रैली निकालकर जनमानस को जागरूक किया गया। मुख्यमंत्री डॉ मोहन यादव स्वतंत्रता दिवस समारोह में भोपाल में ध्वजारोहण करेंगे। सामान्य प्रशासन विभाग द्वारा जारी ध्वजारोहण संबंधी आदेश के अनुसार उप मुख्यमंत्री और अन्य मंत्री पंद्रह अगस्त को विभिन्न जिला मुख्यालय पर आयोजित स्वतंत्रता दिवस समारोह में ध्वजारोहण कर मुख्यमंत्री के संदेश का वाचन करेंगे। उप मुख्यमंत्री जगदीश देवड़ा जबलपुर में, उप मुख्यमंत्री राजेन्द्र शुक्ल सागर में, कैलाश विजयवर्गीय इंदौर में, प्रहलाद सिंह पटेल रीवा, उदय प्रताप सिंह कटनी और तुलसीराम सिलावट ग्वालियर में ध्वजारोहण कर मुख्यमंत्री के संदेश का वाचन करेंगे। निर्वाचन आयोग द्वारा मध्यप्रदेश सहित नौ राज्यों में होने वाले राज्यसभा निर्वाचन के लिए विगत सात अगस्त को अधिसूचना जारी कर दी गई है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अनुपम राजन ने बताया कि राज्यसभा चुनाव के लिए प्रदेश में आज से नामांकन प्रक्रिया शुरू होगी। नामांकन जमा करने की अंतिम तिथि 21 अगस्त है। उन्होंने बताया कि 22 अगस्त को नाम निर्देशन पत्रों की जांच की जाएगी। नाम निर्देशन पत्र वापस लेने की अंतिम तिथि 26 अगस्त है। मतदान तीन सितंबर को सुबह नौ बजे से शाम चार बजे तक होगा। मतगणना और परिणाम की घोषणा भी इसी दिन की जाएगी। समाचारों में वक्त है ब्रेक का।
ये समाचार आप आकाशवाणी मध्य प्रदेश से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, एक्स प्लेटफॉर्म और फेसबुक पर AIR news Bhopal page पर सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot G O V dot in पर अथवा news on A I R app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। प्रदेश में 21 और 22 अगस्त को सभी विश्वविद्यालय, महाविद्यालय और स्कूलों में राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के उपलक्ष्य में कार्यक्रम आयोजित किए जाएंगे। गौरतलब है कि प्रधानमंत्री NARENDRAMODI ने 23 अगस्त को चंद्रमा की सतह पर भारत के उतरने की ऐतिहासिक घटना को राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की है। इस अवसर पर प्रदेश में अंतरिक्ष विज्ञान पर केंद्रित व्याख्यान, संगोष्ठी, प्रदर्शनी, science quiz, model making, पेंटिंग, विशेषज्ञ व्याख्यान और फिल्म प्रदर्शन का आयोजन किया जाएगा। मुख्यमंत्री डॉ मोहन यादव ने कहा है कि मध्यप्रदेश विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी परिषद भोपाल तथा आईआईटी इंदौर द्वारा विश्वविद्यालयीन और महाविद्यालयीन छात्र छात्राओं के लिए अंतरिक्ष विज्ञान पर केंद्रित हैकाथॉन का आयोजन भी किया जाएगा। ग्वालियर में 28 अगस्त को रीजनल इंडस्ट्री कॉन्क्लेव आयोजित होने जा रही है। इस रीजनल कॉन्क्लेव के माध्यम से स्थानीय उद्यमियों के साथ देश के बड़े बड़े उद्यमियों को जोड़कर ग्वालियर चंबल क्षेत्र में औद्योगिक निवेश और औद्योगिक गतिविधियों को बढ़ावा मिलेगा। इसमें लगभग एक हजार प्रतिनिधि भाग लेंगे। कलेक्टर रुचिका चौहान ने मंगलवार को आईडीसी के अधिकारियों की बैठक लेकर रीजनल कॉन्क्लेव की तैयारियों की समीक्षा की। कॉन्क्लेव में स्थानीय और प्रदेश के उत्पादों पर केंद्रित प्रदर्शनी लगाई जाएगी, जिसमें बयालीस स्टॉल पर उत्पादों को प्रदर्शित किया जाएगा। कॉन्क्लेव से पहले मुख्यमंत्री डॉ मोहन यादव वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए स्थानीय औद्योगिक संघों के पदाधिकारियों और उद्योगपतियों से संवाद करेंगे। मानसूनी गतिविधियों के कारण प्रदेश में अगले 24 घंटों में कहीं तेज तो कहीं हल्की बारिश होगी। मौसम विभाग ने गुना और सागर समेत सात जिलों में तेज बारिश का अलर्ट जताया है। वहीं कल 15 अगस्त से मौजूदा सिस्टम कमजोर हो जाएगा और अगले सिस्टम के सक्रिय होने तक प्रदेश में बूंदाबांदी और गरज चमक की स्थिति बनी रहेगी। प्रदेश में सीजन की तिहत्तर प्रतिशत बारिश हो गई है। अब तक तेईस दशमलव पांच इंच बारिश होनी चाहिए थी, लेकिन सत्ताईस दशमलव दो इंच पानी गिर चुका है। अब कुछ समाचार संक्षेप में। शिवपुरी जिले के करेरा में फूटा ताल पर बिना स्वीकृति के संचालित हो रहे न्यू सागर हॉस्पिटल को सील कर दिया गया है। इतना ही नहीं, संचालक के विरुद्ध एफआईआर कराए जाने के निर्देश भी जारी किए गए हैं। डिंडौरी में विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के अवसर पर मेकलसुता कॉलेज परिसर में प्रदर्शनी लगाई गई। मंडला में कलेक्टर सोमेश मिश्रा ने पुलिस परेड मैदान में 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस के लिए की जा रही तैयारियों का जायजा लिया। पन्ना लोकसभा चुनाव 2024 के दौरान खराब पाई गई ईवीएम और वीवीपैट मशीनों को रीवा स्थित संग्रहण केंद्र भेजने के लिए आज सुबह मान्यता प्राप्त राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों की उपस्थिति में वेयर हाउस खोला गया। बैतूल में एचआईवी और एड्स तथा एसटीआई सघन जागरूकता अभियान 12 अक्टूबर तक जिले के सभी गांवों में चलाया जाएगा। अभियान के अंतर्गत कल जागरूकता अभियान का शुभारंभ शासकीय कन्या महाविद्यालय बैतूल में किया गया। इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।